महादेव का इधनुष आपके पूर्वज राजा देवरत को उप देता उसे क्यों प्राप्थ हो इसका कारण तो आज स्पष्ट हो गया है ताकि जिस दिन आपको ये कन्या प्राप्थ हो इधनुष आपको उसकी दिव्यता का बोध करा सके जिस सर्धनुपो कोई नहीं उठा पाया उसे उठाने वाली ये कन्या कोई साधारन कन्या नहीं है जाए इश्वर का वर्दान है आपके मिथिला गया परना है कैसे उसी स्थान पर मिली जहां पर आप घल चलाने बागे थी कैसे ये उस त्रिशित भूमी के अंदर रहकर भी जीवी थे यह आई तो वर्षा क्यों है मिथिला का संकट क्यों डला है तो एक सूची राजना